वेल्ग्स वेलकम टूब लॉटूब चैनल हेल्थी रियल वेल्थ है तो दोस्तों आज बात करेंगे कि येदी आपके थाइराइड के आपको समझ जाए या आपका थाइराइड का जो हार्मोन वो किसी रूप में बालंस नहीं है सही ढंक से नहीं काम कर रहा है तो आपको किन चीजों के सेवन से बचना चाहिए देखे थाइराइड हार्मोन जो होता है वो कोशिकाओं के मरम्मत मोर्टबलिसम को कंट्रोल करने और शरीर के विकास के लिए बहुत जादा मंददकार होता है लेकिन कुछ चीजें ऐसी है जो यदि आपको थाइराइड से समझने कोई भी दूसरी चीजे प्रॉसेस फूड केक, कुकीज जिसी जो प्रॉसेस फूड होते हैं इन में मौजूस सेलेनियम और आयोडेन थाइराइड को नुकसान पहुचा सकते हैं तीसरी महत्तपून चीज है चाए और कॉफी लेकिन चाए और कॉफी तो सब को पसंदीता है लेकिन यदि थाइराइड के समस्या है तो कैफीन यूगत चीजें आपके शरीर को नुकसान पहुचा सकते हैं और थाइराइड के असंतलन में भी जिम्मिदार होती हैं इसके अलावा थाइराइड के मरीजों को ब्रॉकली नहीं लेना चाहिए और ब्रॉकली के सीवन से बचना च तो ब्रॉकली और गोभी का सेवन ना करें इसके अलावा सोया बीन में मौझूद फाइटो एस्टोजन थाइराइड हार्मोन का निर्मान करने वाले एंजाइम्स के कारे को प्रभावित करने का काम करते हैं तो आप यदि थाइराइड के पेशेंट है तो किसी रूट में स जोके में जादा हो जाता है तो इनका प्रयोग है वो सीमित मात्रा में करें और इनकी जगा जो ग्लूटन फ्री फूट्स है जैसे चावल इसके अलावा की इनमाजीर ऐसा बहुत सारी चीज़े हैं जिनका सेवन आप करके ग्लूटन से छुटकारा पासते हैं इसके लिए तो शुगर थायराइड में शुगर वाले चीज़ों का जो सेवन है वह भी बहुत लिमिटेड अमांट में करना चाहिए क्योंकि इससे पाचन क्लिया भी प्रभावित हो सकते और चेहरे पर भी एजिंग बाती है तो यह कुछ विशेश फूट है जो थायराइड को में बहुत जादा फर्क देखने को मिलेगा और थायराइड हालों सही रंग से काम करने लगेंगे तो दोस्तों आज चाह करती हो वीडियो हेल्फुल रहे होगी वीडियो पसंद आए इसमें तुसे शेयर करें चैनल को लाइक और सुब्क्राइब करके ही जाए तो फिर मलत करें तब तक के लिए नमस्कार